दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे 1998 में रिलीज़ हुई एक एक्शन क्राइम ड्रामा मूवी का, जिसका नाम है hatyara. और इस मूवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं mithun chakraborty, Suman Ranganathan, Mukesh Rishi, Rami Reddy, Kanwarjeet Pental, Swathi, Anil Dhawan और किशोर भानुशाली। इसके अलावा इस फिल्म की कहानी लिखी है टी एल वी प्रसाद ने और डायलॉग्स लिखे हैं महेंद्रा धरीवाल ने। और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है टी एल वी प्रसाद ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स हैं शिशुपाल सिंह और महेंद्रा धरीवाल। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो ये कहानी है सिंघानिया यानी मुकेश ऋषि और उसके जुल्म की, जहां सिंघानिया कहने को तो एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, मगर असलियत में वो अपने पार्टनर भुजंग यानी रामी रेड्डी के साथ मिलके दो नंबर धंधे भी करता है। और इसके बाद कहानी में एंट्री होती है सूर्या यानी mithun chakraborty की, जो एक कॉन्ट्रैक्ट किलर है और वो पैसे के लिए हर किस्म का काम करता है। मगर कहानी अपना असर रुख तब लेती है जब सिंघानिया का भाई एक लड़की के साथ ज्यादती करके उसे जान से मार देता है और इस जुर्म की वाहिद चश्मदीद गवाह होती है प्रोफेसर काजल यानी स्वाति, जो सिंघानिया के भाई के खिलाफ जाते हुए सिंघानिया से ही दुश्मनी मोल लेती है, जिसकी वजह से सिंघानिया उसे भी रास्ते से हटा देता है। और सिर्फ यही नहीं, सिंघानिया गरीब लोगों की ज़मीन हड़पने के लिए सूर्या को भी पंद्रह लाख रुपए देकर खरीद लेता है। अब इसके आगे फिल्म की कहानी बेहद दिलचस्प हो जाती है, जहां सूर्या की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में भी दिखाया जाएगा। मगर देखना तो ये है कि आखिर सिंघानिया के इन जुल्मों का खात्मा कौन करेगा। ये जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं। अब बात करें इस फिल्म की डायरेक्शन के बारे में तो डायरेक्टर टी एल वी प्रसाद और mithun chakraborty का कॉम्बिनेशन काफ़ी आइकॉनिक है। और मेरे ख्याल से T L V Prasad Bollywood film industry के one of the best commercial movies director हैं। और इस फिल्म में भी उन्होंने बेहद कमाल की डायरेक्शन की, जिसके लिए उनकी जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है। इसके अलावा फिल्म की स्क्रीन प्ले राइटिंग भी काफ़ी मजबूत है, जो फिल्म को कहीं भी लूज़ नहीं पड़ने देती। और फिल्म का फर्स्ट हाफ बेहद खूबसूरती के साथ लिखा गया है, जहां एक प्रॉपर क्राइम ड्रामा हमें देखने को मिलता है। और वहीं दूसरी तरफ फिल्म का सेकंड हाफ भी काफ़ी फास्ट पेस्ड है, जो हमें टोटली इम्प्रेस कर जाता है और एंड तक कहानी से जोड़े रखता है। इसके अलावा ये फिल्म डायलॉग्स राइटिंग में भी एक अलग लेवल पे स्टैंड करती है, जहां एक प्रॉपर गैंगस्टर्स कन्वर्सेशन और अग्रेसिव डायलॉग्स इस फिल्म की जान है। और सिर्फ यही नहीं, फिल्म के कुछ सीन्स में हमें काफ़ी इंस्पिरेशनल डायलॉग्स भी सुनने को मिलते हैं।
और बात करें एक्शन सीक्वेंसेस की तो ये बात तो माननी पड़ेगी कि एक्शन सीक्वेंसेस के एग्जीक्यूशन में डायरेक्टर टी एल बी प्रसाद का कोई सानी नहीं। उनका एक्शन सीन्स को प्रेजेंट करने का अपना ही एक अलग यूनिक स्टाइल है, जो देखने में काफ़ी एंटरटेनिंग साबित होता है और इस फिल्म में भी हमें काफ़ी ज़बरदस्त एक्शन सीक्वेंसेस देखने को मिलते हैं। इसके अलावा म्यूज़िक की बात करें तो फिल्म का म्यूज़िक काफ़ी अच्छा है, जहां इस फिल्म के तकरीबन सारे गाने ही बेहद शानदार हैं। अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो mithun chakraborty की ये परफॉर्मेंस उनके कैरियर की one of the finest performance है, जहां उनका ये किरदार उनके बाकी किरदारों से ज़रा हटके था और उन्होंने अपनी काबिलियत के दम पे अपने इस किरदार को भी बेहद इम्पैक्टफुल बनाया और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी। इसके अलावा मुकेश ऋषि भी सिंघानिया के रोल में काफ़ी आइकॉनिक लगे और उनकी परफॉर्मेंस भी टॉप नॉच रही। और बात करें सुमन रंगनाथन की तो वो इस फिल्म में सूर्या की प्रेमिका के किरदार में नजर आईं और उन्होंने भी काबिल तारीफ़ काम किया और उन पे ये रोल काफ़ी सूट भी कर रहा था। इसके अलावा रामी रेड्डी और स्वाति के साथ साथ फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अपने अपने रोल्स में ठीक ठाक काम किया है। ओवरऑल देखा जाए तो hatyara एक बहुत ही शानदार मास एक्शन मूवी है, जिसे एक वेल स्क्रिप्टेड और वेल डायरेक्टेड मूवी कहना भी गलत नहीं होगा। और ये मूवी mithun chakraborty के कैरियर की भी one of the best movie है, जो एक अच्छी रिपीट वैल्यू भी रखती है। तो दोस्तों, hatyara मूवी मैं आप सबको रेकमेंड करूंगा, आप सब भी इस धमाकेदार एक्शन मूवी को ज़रूर देखिएगा।